साज फिर से स्टार्ट करते हैं हम लोग एडवांस ओडिटिंग का जो भी कॉम आपके थर्ड येर में है उसके MCQ स्टार्ट करते हैं इसके पहले मैंने अल्रडी अल्मोस्ट 100 MCQ डिसकस कर चुके हैं आये स्टार्ट करते हैं कुश्ट नमबर 125 से पहला कोशन कहता है आंत्रिक अंकेचछड का उद्देश है इंटर्नल जो ऑडिट होता है उसका क्या अब्जेक्टी होता है पहला है करमचारियों का नियंत्रड बी है वैपार का मुल्यांकन C यांकेचछड पर नियंत्र और D उप्त में से कोई नहीं तो इंटर्नल ऑडिट का उद्देश यह होता है कि उसमें वैपार का मुल्यांकन ठीक है ऑप्शन भी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर नेक्स्ट कोशन कार की सफलता उसकी पूर व्यूजना में ही नहीं था यह क एक कमपनी अंकेचछड एक समय पर कितनी कमपनियों का अंकेचछड हो सकता है 10, 20, 30 की 40 कह रहा है कि एक कमपनी है जिसका अंकेचछड क्या है हम कितनी कमपनियों का ओडिटिंग जो है एक साथ कर सकते हैं कितनी तो वो कितनी हो सकती है 30 नेक्स्ट है एक अंकेट चको अपनी नियुक्ति के कितने दिनों के अंतर स्वीकृति की सूचना रेजिस्टर को देनी चाहिए साथ दिन, दस दिन, पंदर की तीज दिन, कहतो कितने दिन के अंदर तो वो तीज दिन next है कमपनी द्वारा नियुक्त कियेगा अंकेच्छक को नियुक्त कि कितने दिन के अंदर सूचना देना आवश्यक है वहाँ पूछा था कि रेजिस्टार को देनी चाहिए और यहाँ पूछ रहा है कि सूचना नोटिस कितना देना अवश्यक है तो 7, 14, 21 की 30 तो कितने दिन? 7 दिन option A हो जाएगा correct answer अंकेच्छ प्रारंब करने से पूर्व अंकेच्छ को नियुक्ता को कौन कौन से निर्देशक देने चाहिए A है प्रारंबिक लेखों की समस्तुस्तकों के जोड लगाकर उन्हें सेस आगे ले जाए समस्त लेन देनों से संबंदी प्रमालक व्यवस्थित करना विनियों की सूची उनकी लागत वा बजार मुल्ली की सूची D है उप्युक्त सभी तो अंकेच छड प्रारंब करने से पहले नियुक्ती कौन कौन से निर्देश देने चाहिए तो उप्युक्त में से सभी हो जाएगा Option D इसका correct answer हो जाएगा Next अंकेच छड प्रारंब करने से पूर्व निमलिकित में से किस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए A संस्था संबंदी जानकारी अंकेच छड की अवस्ता आउशकता अंकेच छड की अवधी की उप्रुक्त सभी तो आरम करने से पहले हमें क्या होना चाहिए संस्था की भी जानकारी रखनी चाहिए उसके importance की भी और उसकी अवधी की इसलिए option D हो जाएगा उप्युक्त सभी auditing के मेरे मेरे channel पे सारे theory batches जो है lectures अप्लोड हैं कि auditing क्या होती auditing objective क्या है उसके importance क्या है क्यों की जाती है ये सारी detail में video आप concept clear हो जाएंगे उसे जाकर जरूर देखिए नेक्स्ट है जाज की एक लोचदार योजनावरिद रिती की अंके छड़ कारिकरम कहलाती है auditing program पे भी हमारे channel पे videos पड़े हैं उसे भी ये कथन है water w wick, arthur w homes, spicer एवा पैगलर की homes are distiller तो ये statement जो दी गई है ये definition किसके द्वारा दी गई है और थर w homes के द्वारा दी गई है नेक्स्ट कोशन नमबर कहता हैं की छड़ कारिकरम का मुख उद्देश है स्रम की बचत संस्था की मिज़ित्वा प्राप्त करना से है समय की दिस्टी से कर्मचारियों में कारविवाजन करना और कारियों की सहयोगी के मद उनकी योगता के अनुसार इस प्रकार विभाजित करना की कोई कार छूटे न तो basically auditing program का main objective पूछा तो option D हो जागा इसका correct answer की कारियों को सहयोगी के मद उनकी qualification उनकी योगता के अनुसार क्या करना उनको divide करना की कोई कार क्या हो उससे चूटे न next अंके इछड कारिक्रम होना चैए लिखित मौखिक लिखित वो मौखिक के उपक्त मेंसे कोई न auditing जो कारिक्रम होता है प्रोग्राम होता है वो कैसा होना चैए ये written होना चाहिए तो option A हो जाएगा लिखित नेक्स्ट एक लिखेत योजना जिसमें किसी अंके छड़ संबंदि विस्तित विवरड रहता है उसे कहते हैं अंके छड़ कारिक्रम अंके छड़ नोटबुक अंके छड़ स्मरड पत्र के उपक्त में से कोई ने तो एक लिखित योजना के लिए जिसमें संबंदित विस्तित विवरर रहता तो वो क्या होता है और्डिटिंग प्रोग्राम होता इसलिए option A हो जाएगा इसका correct answer अंके चड़ कारिक्रम अंके चड़ कारिक्रम होना चाहिए कठोर यांतरिक कठोर और यांतरिक लोच्धार तो जो ऑडिटिंग प्रोग्राम कैसा होना चाहिए लोच्धार होना चाहिए फ्लैक्सीबल होना चाहिए इसलिए option D हो जाएगा correct answer next है एक प्रभावपूर अंके छड़ कारिक्रम होना चाहिए लिखित सरल वासपस्ट सरल असपस्ट वामने तुथि सरल असपस्ट लिखित में तुथि वह लोजपूर डी उप्युक्त में से कोई ने तो एक जो प्रभावपूर जो ओडिटिंग प्रोग्राम होना चाहिए बिसिकली वो सिंपल होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, रिटेन होना चाहिए, ठीक है, लोजपूर होना चाहिए तो option C हो जाएगा correct answer Next question number 138 की अंके चन नोटवो के एक ऐसी हस्त लिखित वह तो ये किसने statement ये definition जो दी गई है, Howard Stettler ने दी है Next है, अंके चन नोटवुक की विसेवस्तू में सामिल नहीं है अंके चन पूस्ताक जिनने तुरंट निप्टाया गया है भी है भावी संदर वहेतू, महतपूर सूचना है जो खातों में प्रकट नहीं होती है और अंके चन के दौरान देखी गई गलतियों तथा अनिमता है तो auditing जो notebook होता है, उसमें कौन सा कहरा सामिल नहीं है ठीक है, तो कौन सा सामिल नहीं है, option नहीं हो जाएगा अंके चन पूस्ताक जिनने तुरंट निप्टाया गया है आपको advanced auditing में auditing होता क्या है ठीक है, definitions authors की देंगे, इसमें से कौन सा objective नहीं है कौन से इसके importance नहीं है, जब आपके concept clear रहेंगे तो basically correct option आप choose कर पाएंगे जहाँ concept clear नहीं होंगे तो वहां तो इसलिए बोल रहे हैं कि सारी videos हमारी channels पे upload हैं उसे देखकर अपना concept आप clear कर सकते हैं नेक्स्ट अंकेच्छड कारेपत्र में किन-किन बातों का समावेस होना चाहिए तैयार करने वाले हस्ताच्छ पत्रों को बनाने कीती थी प्रयोग किये गये चित उप्युक्त सभी तो जो अंकेच्छड कारपत्र होता है उसमें किन-किन बातों का समावेस होना चाहिए तो option उप्युक्त होताएगा सभी option D सकरेक्ट नांसर हो जाएगा next question number 141 अंकेच्छड संबंदी कारपत्र को रखने का मुले उद्देश क्या है संदर्व के रूप में उप्योग कारप्रगती का मुल्यांकन भविश के अंकेच्छड में सहाय की उप्युक्त सभी तो option D हो जाएगा उप्युक्त सभी अंकेच्छड कारस संबंदी प्रपत्रक पर स्वामित होता है नियुक्ता का अंकेच्छड का लेखपाल का की उप्युक्त में से कोई नहीं तो अंकेच्छड जो होता है प्रपत्र पर किस को रॉनर स्वामित होता है अंकेच्छड का इसले option भी हो जाएगा correct answer नेक्स्ट रोकोष्ट नमर 143 है प्रतम अंकेचक कब तक आने अपने पद पर रहता है एक वर्स की अवदी के लिए किसी भी ऐसी अवदी के लिए जब तक नए अंकेचक की रियुकती न हो जाए और प्रतम वार्सिक साधार सभा की समापती तक और कंपनी की वैधानिक सभा क चालू रहने पर तो जो फर्स्ट ऑडिटर होता है प्रतम अच्छे अंकेचक जो होता है अपने पद पे ऑप्शन सी हो जाएगा प्रतम वार्सिक साधार सभा की समापती तक नेक्स्ट कोशन 144 नमलिकित युग में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है पूछा है इसमें आंतरि अंकेच्छ चार्टर लेख पालक लागत अंकेच्छ लागत लेख पाल या चार्टर लेख पालक और चेत अंकेच्छ भारत का नियत रखे हो महा लिखा परिच्छक तो ऑप्शन भी हो जाएगा आंतरिक अंकेच्छ चार्टर लेखा पालक ऑप्शन भी हो जाएगा करेक् जब हमारा बिजनस क्या हो बड़ा हो इसलिए option A हो जाएगा इसका correct answer नेक्स्ट है management audit से आसा है प्रबंदकों की ओर से अंकेच्छड प्रबंदकों की उद्देश्यों वा कारियों की विदिवज जाच C है प्रबंदक लेखन का उद्देश अनुप्युत सभी तो जो management audit से क्या आसा है कि उसमें option B हो जाएगा कि प्रबंदकों की उद्देश वा कारियों को विद्विद जाच करना तो option B हो जाएगा correct answer नेक्स्ट है चालूं अंकेच्छड continuous audit से आसा है आंत्रिक अंकेच्छड नियमित अंकेच्छड वर्स की समाप्ती पर अंकेच्छड की दी आंत्रिम अंकेच्छड तो continuous जो audit है उसका मतलब होता है नियमित continuous क्या हो अंकेच्छड auditing होता रहे इसलिए option B हो जाएगा correct answer नेक्स्ट कोश्ट है नेक्स्ट कोश्ट नमर 149 सरकारी कमपनी के अंकेच्छड की नियुक्ती जो करता है तो सरकारी कमपनी के अंकेच्छड की नियुक्ती जो करता है अंशधारियों द्वारा संचालक मंड़ द्वारा भारत के महालेखा पर इच्छड की नियुक्ती सरकार द्वारा तो government जो कमपनी होती उसकी नियुक्ती कौन करता है option C हो जाएगा भारत के महाले का परिच्छा की अनुशनसा पर केंदरी सरकार द्वारा वर्तमान में अंके छड का मुखे उद्देश है त्रूटियों उन्चल कप्टों को पता लगाना वृत्ती विवराणों का मुल्यांकन करना गर्ती सुधता की जाच करना और तीसरा उप्युक में से कोई ने तो वर्तमान में जो अंके छड का basically main object होता है कि जो भी errors हो जो भी frauds हो उनका क्या करना पता लगाना इसलिए option है A हो जाएगा इसका correct answer next है एक अंके छड कारिकर्म निकिर में से बनाया गया कारिकर्म next है एक लिखित नियोजना जिसमें किसी अंके छड विसे से संबंदित व्रिस्तित वुड़र रखता है उसे क्या कहते हैं अंके छड अस्मरणपत अंके छड कारिकर्म अंके छड पुस्तिका की उप्युक्तमी से कोई नहीं ठीक है तो उसे हम कहते हैं अंके छड कारिकर्म option B हो जाएगा इसका correct answer next है आंतरिक अंके छड से आसे आंतरिक रोख्थाम की प्रणाली अंके छड दोरा दयनिक जाच प्रबंदकों की ओर से अंके छड अंके छड दोरा प्रारंबिक अंके छड तो internal जो audit होता उससे आसे क्या होता है कि option A हो जाएगा आंते एक रूख थाम की प्रणाली चिठ्ठा अंकेचर से क्या आसे है तो चिठ्ठो की मदो का अंकेचर आंतिम खातो का अंकेचर लेखा का नेमित वार्सिक अंकेचर की चिठ्ठे की पूर्व तयारी हिद्व पुस्तको का अंकेचर तो चिठ्ठा अंकेचछड से आसा है कि चिठ्ठे के जो मदों का है उनका अंकेचछड करना इसलिए option A हो जाएगा correct नास है next है कोई chartered accountant किसी company का लेखा परिच्छक होने के आयोग नहीं है यदि वह company का एक करमचारी है उस company का प्रबंस अंचालक है उस company को 1000 रुपए का रड़ी है और उस company का अंसधारी है तो अगर कोई chartered accountant है तो इसमें से नहीं पूछा है तो option D हो जाएगा उस company का क्या है अंसधारी है last question of the day है लागत अंके छड में सामिल है A store से हम अत्रिक पूजी पूजों का अंके छड बी है सामगरी श्रम वेव का अंके छड चालू मालक का अंके छड उप्युक्त सभी का तो लागत अंके छड में क्या सामिल है पूजा है तो उसमें option D correct हो जाएगा क्योंकि उसमें store सामगरी लेबर श्रम क्या है सारी चीज़ें involved रहती है उसलिए option D हो जाएगा correct answer I hope you आप लोग को यह question समझ में आया होंगे और इससे जितनी बार revise करें आप वो उतना सही गाए I hope you आप लोग को समझ में आया होगा okay thank you